नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे Prabhas starrer latest released pan India movie Salaar की। तो कैसा लगा मुझे सलार, डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, Prashanth Neel का केजीएफ जो है उस समय एक मतलब जब ये शाहरुख खान की ज़ीरो के साथ रिलीज़ हुआ था तो इसने पूरा शाहरुख खान का फिल्म का ज़ीरो का मार्केट जो है कंप्लीटली वेस्ट कर दिया था और ज़ीरो को बहुत बड़ा सदमा पहुंचा था because of KGF. उसके बाद केजीएफ का पार्ट टू आया, वो काफ़ी फेमस हुआ वो फ्रेंचाइजी, और उसी निर्देशक का और एक फिल्म जो और एक बार शाहरुख खान की डंकी फिल्म के साथ टकरा रहा है। तो कैसा रहा ये फिल्म, बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, Prashanth Neel का एक जो मतलब सबसे बड़ी पॉजिटिव साइड ये रहती है कि वो एक बहुत ही बड़ा वर्ल्ड बिल्डअप करते हैं। जैसे केजीएफ का अगर बात करें तो वहाँ पे भी केजीएफ का जो खदान है जहाँ पे गोल्ड माइंस दिखाया गया था, तो उसका एक वर्ल्ड जो है बहुत बड़ा था, एक वर्ल्ड जो है उसको क्रिएट किया गया था। यहाँ पे भी जो मतलब वर्ल्ड जो है वो खानसार, वो खानसार का वर्ल्ड जो है उसको क्रिएट किया गया है। उसमें बहुत सारे कंपिटिटर्स है, उसमें बहुत सारे मतलब लोग हैं, उसमें बहुत सारी ट्राइब्स है, उसमें बहुत सारे क्राइसिस है, बहुत सारे शोषण है। तो एक बहुत बड़ा एक वर्ल्ड जो है उसको बनाया गया है। और उस वर्ल्ड के दो बेसिकली किंग पिन है, दो दोस्त बचपन से जो बिछड़ गए हैं और 25 साल बाद दो दो दोस्त जो है एक साथ फिर से मिल रहे हैं। एक जो है आपको पता है कि देवा जिस किरदार को यहाँ पे प्ले कर रहे हैं prabhas, और दूसरा जो है Prithviraj Sukumaran जो दूसरा कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। तो ये दो दोस्त की कहानी है, दोस्ती है, प्यार है, मोहब्बत है, माँ की ममता है, बहुत सारी चीज़ें जो है इसके अंदर में डाला गया है। जैसे Prashanth Neel अपने इंटरव्यूज़ में बोल रहे थे कि इसके इसके अंदर में सिर्फ आपको एक्शन नहीं, उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा ड्रामा देखने के लिए मिलेंगे। दोस्तों, ये फिल्म का जो सबसे बड़ी पॉजिटिव पार्ट है वो इस फिल्म की ड्रामा ही है, क्योंकि इसके अंदर में बहुत सारे ड्रामा जो है दिखाया गया है, बहुत सारे ऐसे इमोशनल मोमेंट्स जो है उसको रखे गए हैं जो उनका ट्रेडमार्क होता है। माँ बेटे का रिलेशन या फिर दोस्त दोस्त का रिलेशन या फिर बाप और बेटे का रिलेशन, बहुत सारे ऐसे सिचुएशन बनाए गए हैं जो डेफिनेटली आपको थोड़ा बहुत जो है आंखें आपका नम होगा, दिल जो है थोड़ा पिघल जाएगा। तो ड्रामा इसका सबसे बड़ा पॉजिटिव पार्ट है। दूसरा पॉजिटिव साइड अगर मैं कहूँ इसकी एक्शन, देखिए एक्शन कोरियोग्राफी तो अच्छी हुई है, लेकिन मज़े की बात यह है कि यहाँ पे एक्शन का बिल्डअप जितना हुआ है एक्शन उतना नहीं दिखाया गया है। यहाँ पे एक्शन कम ही है लेकिन उसका बिल्डअप बहुत अच्छा तरीके से किया गया है। एक पर्टिकुलर एक सीन की अगर मैं बात करूँ जहाँ पे काली माता की मूर्ति होती है और उसके सामने जो है वहाँ पे जो ट्राइब्स है वो लोग मतलब कुछ साउंड करते हैं, थोड़ा सा इसका झलक जो है वो ट्रेलर में है। और वहाँ पे जब prabhas को काली माँ का मतलब अवतार या काली माता का लड़का बताया जाता है। तो उस समय का जो सीक्वेंस है और वो मतलब अल्टीमेटम जाने से पहले इतना बढ़िया बिल्डअप दिया गया है सीन को, कमाल की। यानी तो एटलीस्ट इंडियन मूवी में ऐसा बिल्डअप देखा ही नहीं है। एक सिचुएशन रहेगा जहाँ पे बोला जाएगा कि हाथ को ऐसा करके सब रुको, तो सब हाथ ऐसा रखते हैं और prabhas भी अपना हाथ ऐसा रखता है। लेकिन जब वो मतलब शुरू होगा, उसका शेडो जो है ज़मीन पे गिर रहा है और वहाँ पे धीरे धीरे दिखाया जा रहा है कि उसका हाथ जो है धीरे धीरे खुल रहा है, मतलब वो अभी एक्शन मोड में आ रहा है, बीस्ट मोड में आ रहा है। तो ऐसा बहुत सारा एक्शन का बिल्डअप दिया गया है, वो कमाल के लग रहे हैं देखने में। और Prashanth Neel ने एक चीज़ जो अच्छा किया, देखिए प्र-, prabhas का जो बैड फेस चल रहा था, डेफिनेटली ये फिल्म उसकी कमबैक है, क्योंकि उनका बाहुबली के बाद से अगर मैं कहूँ पैन इंडिया मूवी में साहो उतना खास नहीं चला, उसके बाद जो है राधेश्याम उतना खास नहीं चला और आदि पुरुष में तो बहुत ज़्यादा उनको ट्रोल किया गया। ये जो बैड फेज उनका चल रहा था कुछ पिछले चार पाँच सालों से, तो वो उभर के ये डेफिनेटली फिल्म आई है। और यहाँ पे prabhas को आ, मतलब Prashanth Neel ने काफ़ी अच्छा जो है अपना एक्सपोजर दिया है और वो अच्छे लग भी रहे हैं। उनको डायलॉग्स काफ़ी कम दिए गए, बहुत ही इंटेंस उनका लुक और उनका आ, मतलब आ, आप बोल सकते हैं एटीट्यूड, एटीट्यूड जो है वो काफ़ी इंटेंस दिखाया गया है। बात वो कम कर रहे हैं, लेकिन जब वो मार रहे हैं, जब वो मतलब एक्शन कर रहे हैं, दोस्त के साथ जब मिल रहे हैं, जब गले लगा रहे हैं लोगों को, काफ़ी अच्छा है और बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने के लिए। देखिए ये फिल्म की अगर मैं कहूँ कि वर्ल्ड बिल्डअप जो है, जो मैं पॉजिटिव साइड में कह रहा था, तो ये थोड़ा बहुत ये भी है कि पूरा वर्ल्ड बिल्डअप करने में, कहानी के बिल्डअप करने में ही पूरा फिल्म जो है तीन घंटे का उन्होंने यहाँ पे ले लिया है और फिल्म को ऐसी जगह पे जाके ख़त्म किया है जो क्लिफ हैंगर है। मतलब ये सबसे मतलब कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, उसके बाद अगर मैं कहूँ तो ये फिल्म का जो है क्लिफ हैंगर वैसे छोड़ा गया है कि आपको दूसरा इसका जो पार्ट आएगा उसको आपको देखना ही पड़ेगा, क्योंकि कहानी सिर्फ अभी शुरू ही हुआ है। तो उन्होंने करीब तीन घंटा समय ले लिया सिर्फ कहानी का बिल्डअप रचाने के लिए, जो रच चुका है। अब आपको वेट करना पड़ेगा भाई कब इसका मतलब पार्ट टू जो है वो आएगा और वो और भी धमाकेदार होगा। दोस्तों ये सारी चीज़ें जो है बहुत ही अच्छी लग रही है, लेकिन कुछ-कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे फिल्म के अंदर में सही नहीं लगी है। जैसे रवि बासरूर का जो बैकग्राउंड स्कोर, हालांकि उनका बैकग्राउंड स्कोर काफ़ी अच्छे होता है और सुनने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं, यहाँ पे बहुत लाउड कर दिया गया है। जो एक्शन सीक्वेंस के अंदर में जो मतलब उनका जो बीजीएम है इतना लाउड है, कभी-कभी डायलॉग जो है वो ओवरलैप हो जा रही है, तो ये मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगा। दूसरा जो मैं कहूँगा कि इसमें जो आ, मतलब एम्यूनेशंस जो है, जो आ, मतलब जो जितने भी सारे औजार दिखाया गया है वो उतना इम्प्रेसिव लगा नहीं जो Prashanth Neel से एक्सपेक्टेड था। एटलीस्ट मान लीजिए फॉर एग्जांपल अभी रिसेंट टाइम में एनिमल का वो जो गन है उसको लेके इतनी बातें हो रही है, या फिर केजीएफ के समय में जो दिखाया गया था रॉकी भाई का जो गन, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब आप बोल सकते हो कि बातें हुई थी। लेकिन इसके अंदर में सालार में आपको ऐसा कोई औजार नहीं दिखेगा, आ, सिर्फ आपको कुछ जो है हाथ में कुछ बंदूकें दिखेंगी और कुछ मतलब आपको जो है कुछ सोर्ड्स वगैरह दिखेंगे। इसके अलावा आपको बहुत खास ऐसा कुछ रिमार्केबल औजार नहीं दिखने के लिए मिलता है, जो मुझे थोड़ा डिसअपॉइंट करती हैं। और इस फिल्म की अगर सबसे कमज़ोर कड़ी कहूँ तो इसमें जो मतलब फीमेल कैरेक्टर्स है, जो Prashanth Neel के फिल्म्स में नॉर्मली इंपॉर्टेंस उनको मिलती है, लेकिन यहाँ पे कमल हसान की जो मतलब छोटी बेटी है श्रुति हसान, वो यहाँ पे जो है लीड कैरेक्टर प्ले कर रही है। और वो सच में माने तो उनको जो थोड़ा अंग्रेजी एक्सेंट जो है उनको दिया गया है। जब वो हिंदी में बात करते हैं एकदम फ्लुएंटली बात करते हैं, जब कभी-कभी उनको मन होता है तो वो थोड़ा अंग्रेजी एक्सेंट के साथ अंग्रेजी भी बोल लेती है। तो मुझे थोड़ा अजीब सा लगा ये। और उनका रोल उतना खास है भी नहीं जितना इंपॉर्टेंस एक फीमेल कैरेक्टर को के जी एफ में दिया गया था। एटलीस्ट मतलब आपको मतलब फीमेल प्रोटैगनिस्ट को जितना स्पेस मिला था, यहाँ पे वो स्पेस है भी नहीं और वर्क भी नहीं कर रही है। और साथ में कुछ additional character, for example Gajapati Babu या फिर मान लीजिए टीनू आनंद, इन लोगों को जो रखा गया है ये काफ़ी कमाल के एक्टर्स हैं। लेकिन या फिर एंटागोनिस्ट भी जो बना है उतना खास यहाँ पे उनको स्क्रीन प्रेजेंस दिया नहीं गया है और उतना वर्क भी नहीं कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है मेरे हिसाब से ये आ, शायद पार्ट टू में और भी निखर के आएंगे, लेकिन पार्ट वन के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो ये सारी चीज़ें जो मुझे थोड़ा कमज़ोर लग रही है। बाकी मैं ओवरऑल फिल्म की अगर मैं बात करूँ तो ये मास एंटरटेनर फिल्म जिनको पसंद है ये डेफिनेटली उनके लिए फर्स्ट चॉइस है इस वीकेंड में डंकी एंड सलार के बीच। ये फिल्म आप जाके वो मोमेंट्स एंजॉय कर सकते हो, वो डायलॉग बाजी एंजॉय कर सकते हो, वो एक्शन धरा धूम धड़ाका जो है वो आप इस फिल्म के अंदर में एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों बेसिकली यही था बेसिकली मेरा review about the film called Salaar. कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में आके बता सकते हो। कुछ भी अगर इस वीडियो से अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।